मैं दीपिका एक बार फिर आप सभी का स्वागत करती हूँ। तो आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Paris Olympics में भारत के 2 अगस्त के रिजल्ट्स की, जिसकी शुरुआत हम करेंगे शूटिंग से, जहां पर 25 मीटर विमेंस पिस्टल के क्वालिफिकेशंस के अंदर एक तरफ जहां Manu भाकर ने दूसरे स्थान पर फिनिश करते हुए with a total score of 590 points finals के अंदर जगह बना ली है और हम उम्मीद करेंगे कि वो अपने इस ओलंपिक्स के तीसरे फाइनल्स में तीसरा मेडल भी जीतने में कामयाब रहे। वहीं दूसरी ओर ईशा सिंह भी हमें नजर आई, जिन्होंने 18वें स्थान पर फिनिश किया है with a total score of 581। अब बढ़ते हैं बैडमिंटन की ओर। बैडमिंटन पे जहां पर हमें भारत का एक मुकाबला देखने को मिला मेन सिंगल्स के क्वार्टर फाइनल्स का, जहां पर भारत के लक्ष्य Sen कम्पीट करते हुए नजर आए चाइनीज ताइपे के शटलर चौथियन चेन के खिलाफ। ये मुकाबला तीन सेट्स तक गया, लेकिन आखिर में बाजी Sen ने मारी और आज के इस मुकाबले में Sen ने काफ़ी ही लाजवाब तरीके से खेला। पहला सेट 19-21 से गंवाने के बावजूद भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग कमबैक हमें उनकी तरफ से देख, देखने को मिला। काफ़ी कामली वो पूरी कंडीशंस को समझते हुए खेलते हुए हमें नजर आए, जिसका फ़ायदा उन्हें ज़रूर मिला और उन्होंने इस मुकाबले को 19-21, 21-15, 21-12 से जीतते हुए सेमीफाइनल्स के अंदर जगह बना ली है। और इसी के साथ लक्ष्य Sen बन गए हैं भारत के पहले male Indian shuttler to reach the semifinals of an Olympics. अब उनका सेमीफाइनल्स में या तो मुकाबला विक्टर एक्सेलसन से होगा या फिर सिंगापुर के शटलर लोकी न्यू से। इन दोनों खिलाड़ियों का मैच 3 अगस्त को रहने वाला है, तो वहाँ पे जो भी जीत दर्ज करेगा उसका मुकाबला सीधा-सीधा लक्ष्य Sen से होता हुआ हमें नजर आएगा सेमीफाइनल्स के अंदर। वहीं बात की जाए दूसरी और जूडो की, जहां पर विमेन 78 केजी के राउंड ऑफ 32 में भारत की नजर आई तुलिका मान और उनका मुकाबला था क्यूबा की खिलाड़ी के खिलाफ, जहां पर उन्हें 0-10 से हार का सामना करना पड़ा और वो यहीं से ही बाहर हो गई। वहीं रोइंग के अंदर भारत के बलराज पवार नजर आए मेन सिंगल स्कल्स की फाइनल डी में, जहां पर उन्होंने पांचवें स्थान पर फिनिश किया है with a timing of 7 minutes 02.37 seconds. अब बढ़ते हैं आर्चरी की ओर, जहां पर मिक्स टीम के हमें राउंड्स देखने को मिले, जहां पर भारत की अंकिता और दीपक की जोड़ी, धीरज की जोड़ी नजर आई, माफ़ कीजिए, और उन्हें सेमीफाइनल्स में एक तरफ जहां कोरिया से हार का सामना करना पड़ा, जिसके बाद ये इंडियन जोड़ी खेलती हुई नजर आई अपना ब्रॉन्ज मेडल मैच यूएसए के पेयर के अगेंस्ट, जहां पर भारतीय पेयर को 2-6 से हार का सामना करना पड़ा और अनफॉर्चुनेटली ये इंडियन पेयर इस ओलंपिक्स में जो है वो ब्रॉन्ज मेडल जीतने से चूक गया और चौथे स्थान पर उन्होंने फिनिश किया। वहीं हॉकी की बात करें, जहां से काफ़ी पॉजिटिव रिजल्ट हमें देखने को मिला, क्योंकि इंडियन मेंस टीम अपना ग्रुप स्टेज मुकाबला खेलती हुई नजर आई ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ, जहां पर भारतीय टीम ने 3-2 से ऑस्ट्रेलिया को बीट किया और बावन साल के लंबे गैप के बाद ये भारत की ऑस्ट्रेलिया के ऊपर जीत है, जो कि ज़रूर इंडियन मेन टीम को काफ़ी ज़्यादा कॉन्फिडेंस देगी। उनका काफ़ी ज़्यादा जो कॉन्फिडेंस है वो बूस्टअप होगा उनके आने वाले मुकाबलों के लिए।
अब बढ़ते हैं एथलेटिक्स की ओर, जहां पर एक तरफ देखने को मिली विमेंस 5000 मीटर की हीट्स, जहां पर एक तरफ नजर आई पारुल चौधरी, जिन्होंने फिनिश किया है चौदहवें स्थान पर, फोर्टीन्थ पोजीशन पर with the timing of 15 minutes 10.68 seconds, जो कि उनका सीजन बेस्ट टाइमिंग भी रहा और साथ ही वो सिर्फ और सिर्फ 0.3 सेकेंड्स से चूक गई फाइनल्स के लिए क्वालिफाई करने से। वहीं दूसरी और दूसरी एथलीट नजर आई अंकिता, जिन्होंने फिनिश किया है बीसवें स्थान पर with a timing of 16 minutes 19.18 seconds और वो अभी फाइनल्स के अंदर जगह नहीं बना पाई। वहीं मेन शॉटपुट के भी क्वालिफिकेशंस हमें देखने को मिले, जहां पर भारत के तजिंदरपाल सिंह तूर नज़र आए, जिन्होंने एक काफ़ी ही डिसअपॉइंटिंग परफॉर्मेंस वो हमें देते हुए नज़र आए। 18.05 की उनकी सिर्फ और सिर्फ एक रजिस्टर्ड थ्रो रही, बाकी दो उनके फॉल अटेम्प्ट्स रहे, जिसकी वजह से उनका Paris Olympics का सफ़र यहीं पे ख़त्म हुआ और उन्होंने पंद्रहवें स्थान पर इस क्वालिफिकेशन के अंदर फिनिश किया। वहीं बढ़ते हैं गोल्फ की ओर, जहां पर अभी तक भारत के शुभांकर शर्मा चल रहे हैं टी ट्वेंटी फाइव पर, वहीं गगनजीत चल रहे हैं टी फिफ्टी थ्री पर और गोल्फ अभी आने वाले दिनों में हमें होता हुआ नज़र आएगा। वहीं सेलिंग के अंदर भारत की नेत्रा कुमानन, वुमेन्स डिंजी के अंदर भारत की नेत्रा कुमानन हमें नज़र आई। रेस थ्री और रेस फोर की समाप्ति पर नेत्रा फिलहाल बनी हुई है ग्यारहवें स्थान पर with a total of twenty one points. और ये भी सेलिंग के गोल्फ के जो मैचेस हैं वो आने वाले दिनों में हमें होते हुए कॉन्टीन्यूसली दिखने को मिलने वाले हैं। तो चलिए फिर ये थे आज के सभी इवेंट्स के रिजल्ट आपके लिए। अब आखिर में बात कर लेते हैं मेडल टैली की, जहां पर सबसे पहले बात करेंगे भारत की, जो कि बना हुआ है फोर्टी फिफ्थ पैंतालीसवें स्थान पर with a total of three bronze medal. Top कर रहा है चाइना, वहीं दूसरे स्थान पर है फ्रांस और तीसरे स्थान पर है ऑस्ट्रेलिया और भारत है पैंतालीसवें स्थान पर। तो ये थी Paris Olympics की मेडल टैली भी आप सभी के लिए। बाकी अब तीन अगस्त को भारत के मेडल इवेंट्स हमें देखने को मिलेंगे। सबसे बड़ा इवेंट तो Manu भाकर का फाइनल्स ही रहने वाला है। उसके अलावा भी आर्चरी के अंदर भी देखते हैं क्या दीपिका और भजन कौर मेडल राउंड्स तक पहुंचने में कामयाब रहते हैं या फिर नहीं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। बाकी Paris Olympics से जुड़ी हर खबर जानने के लिए चैनल के साथ ज़रूर जुड़े रहें, उसको ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। So thank you for watching the video.